बूंटी ए स्टूजेंट्स चाटर फोड में इसके बारे नियुख करेंगे हमारे आसबास में इतनी भी पुस्तुम्में है उसमें खुछ इविंग श्या और कुछ नन लिविंग श्या लिविंग श्या जैसे प्लांट इनिमाउंस ये रिविंग श्या और रॉक्स है यह सब जना ती है अब से आड़ और विवेंड के बारे में परेंगे डिविविंग टिंग्स कि यानि लिवींग टिंग थेंग से और बदद इस विवेंग से वह एक बने ओद वह थे जो छोटे-छोटे से बने ओते हैं निए चोटे-चोटे शेल्स मिलकर के और बने का पार्स मुता है को पहुष सारे उसे हैं corr पार्स बनता है तो सेल्स सबसे चोटा से बनता है जो एक से बना पार्स नियुक्त रेनुश्यम जो एक सिर्पाना होता है और बहुत सारे सैंज कोн से बनते हैंतोज उसके लेविंगत ढूप एंदिशो अउनेजंग लेवएग barrels खब्रबिक्र ते जैसे चोटा और चाहर बढ़ करके भरते बढ़ते प्राव कश़ता है छोटा पौधा बढ़कर के देरे बढ़ा हो जाता है तो यह होता है जितने भी इस वह लाव करते हैं और वो उस पार्ट को बढ़ा देते हैं वह इतना एक समय आता है जो उसका बढ़ना बन हो जाता है तो सभी जैसे छोटा कुटा का बच्छा गन लेता है तो वह बढ़ते बढ़ते बाद में एक डोगी बन जाता है बना हो जाता है लेकिन एक समय आता है जो उसका ब्रोध रूब जाता है वो की यह जाता है दूटे दूटे उसके बाद वह घ्डाइब लागनार डेंगों तो जितने वी डिविंग में से एक समय आने पर उसका प्रोथ रूज लगता है और वह आगे टाइर वह लगता है लेकिन प्लांट्स में जितने भी ब्लांचें हैं लेट्स। जो ब्रांच का दो उप्रोथ होता है वो लिप्स के बहुने से होता है हार जार नहीं हमता निकलता है और ब्रांच पे ब्रांच